हेलो फ्रेंट्स अच्की वीडियो मेरी नीबू के प्लांट के उपर है यहां मेरा 14 इंच के ग्रोब एग में लगा है जहां ग्राफ्टेट प्लांट मैंने तीन साल पहले खरीदा था नरसरी से और यह कागजी नीबू है कागजी नीबू का छिलका पतला होता है इसमें रस होता है तो यह साल में दो बार फल देता है अभी भी कुछ फल लगे हैं इसमें और फल मैंने हार्वेस्ट कर ली हूं कम से कब 25-30 नीबू तो मैं हार्वेस्ट कर रही हूं पहले साल में 8-10 नीबू आये थे उसके बाद से अच्छे नीबू भल रहे है पानी गिरने के बाद जो प्राब्लम आई है दिखरे यह मुझे इस प्लांट में वह है जो कटर पिलर कुछलियों के द्वारा लारवा पत्तियों पर छोला जाता है और उससे जो कटर पिलर निकलता है वो इतना भूका होता है कि पत्तियों को चट कर जाता है फूलों को चट कर जाता है इससे हम हमारा फ्लांट खराब हो जाता है तो इस प्रॉब्लम को सॉल करने के लिए जो मैं करती हूं वह मैं आप लोगों को बताती हूं तो आप भी इसको करें निबू के अलावा भी दूसरे प्लांट में भी यह प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए मैं अध्रक लसन का पेश्ट ल एक चम्माच पॉन चम्माच में इसमें शैंपू डालूंगी और एक धक्कन नीम का तेल वीबू के अलावा भी दूसरे प्लांच में भी कैटरफ्रेलर रागर हो तो यह आप यूज़ कर सकते हैं इसको अच्छी तरह से गोलने के बाद हम इस प्रेयर में भर लेंगे भरने के बाद हम अच्छी तरह से पत्तियों में नहां हमको लारवा दिख रहा है वहां भी और सारी पत्तियों में अच्छी तरह से इसको स्प्रे करेंगे इसका स्प्रे करेंगे इससे हमको केटर्पिलर से छुटकारा मिलेगा नहीं तो हमारे फूलों को और पत्तियों को खा जाएगी केटर्पिलर अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए